जब भी हम विंडोज सर्वर्स के साथ में काम करते हैं तो सबसे पहला जो टास्क परफॉर्म करना होता है वो होता है Active Directory कॉन्फ़िगरेशन का, जिसको हम अदर Language के अंदर जो है पीडीसी भी कह देते हैं, यानी कि प्राइमरी डोमेन कंट्रोलर। ये कैसे स्टेप पूरा कॉन्फ़िगर किया जाता है तो इस VIDEO के अंदर पूरा प्रैक्टिकल Step By Step आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए, अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से Active Directory पूरा डिजाइन किया जाता है या पीडीसी को कॉन्फ़िगर किया जाता है, तो इसके लिए VIDEO को एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Tech Guru Manjit। और अब क्योंकि प्रैक्टिकल दिखाना है तो मोबाइल पे तो होगा नहीं, तो इसलिए मैं लेके चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहीं चल के देखते हैं कि किस तरीके से आपका Active Directory स्ट्रक्चरिंग या फिर जो है आपका पीडीसी को कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है। अगर आपको ये पूरे वीडियोस जो हैं पसंद आ रही हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। अगर आप कोई और भी टॉपिक के ऊपर में VIDEO चाहते हैं तो चलिए अभी लेके चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे।
चलिए हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और ये जो सर्वर आप देख पा रहे हैं ये मैंने पहले कॉन्फ़िगर किया था। आपको जिन्होंने VIDEO नहीं देखी है वो चेकआउट कर लें कि किस तरह से इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो you can see ये बिल्कुल फ्रेश सर्वर है हमारे पास में। लोकल सर्वर पे अगर मैं आपको क्लिक करके दिखा दूं तो ये आपका बिल्कुल ही फ्रेश सर्वर है, राइट। You can see यहाँ पे वर्क ग्रुप लिखा हुआ है एंड आपका जो IPv4 वगैरह एड्रेस वगैरह कुछ भी असाइन नहीं है और आपका कंप्यूटर नेम भी डिफॉल्ट है। तो बेसिकली जनरली जो मैंने आपको बताया कि आपका जो सर्वर का नेम है वो हमारा हमेशा प्रॉपर होना चाहिए, ये डिफॉल्ट वाला नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, कुछ नहीं, आपको इस पे क्लिक करना है और नाम को चेंज करके एक बार सर्वर को रीस्टार्ट कर देना, दैट्स इट। बाकी जो स्टेप्स मैंने बताए थे वो अभी आज के इस VIDEO के अंदर हम प्रैक्टिकल भी करने वाले हैं। चलिए हम चलते हैं, यहाँ पर डैशबोर्ड पे क्लिक करते हैं सर्वर मैनेजर के अंदर और यहां पर मैं क्लिक करता हूं ऐड रोल एंड फीचर्स के ऊपर में। जैसे मैं यहां पे क्लिक करता हूं यू कैन सी यहां पे before you continue verify that the following task has been completed. पहला क्या बोल रहा है, the administrator account has a strong password, तो वो मैंने ऑलरेडी करके रखा हुआ है। Network setting such as static IP address, I need to check on that part because अभी हमने देखा वो ये कॉन्फ़िगर्ड नहीं है। और तीसरा यहां पे लिख के आ रहा है the most current security update from Windows update are installed. तो ये चीज जो है अभी हम नहीं कर रहे बिकॉज हम लोग यहाँ पे एजुकेशन वर्जन यानी कि इवैल्यूएशन वर्जन का इस्तेमाल कर रहे हैं which is provided by the Microsoft itself. तो आप माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से जो है यू डाउनलोड कर सकते हैं इसकी ओरिजिनल जो आईएसओ इमेज है जो कि इवैल्यूएशन वर्जन के अंदर आपको मिलते हैं, जिसको आप एजुकेशन पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अभी पहले तो हमने सेकंड वाला जो स्टेप है वो फॉलो नहीं करा, थर्ड वाला मैं करने वाला नहीं हूं बिकॉज हमें इसको एजुकेशन के हिसाब से करें तो अपडेट में टाइम वेस्ट नहीं करना मुझे। तो आईपी एड्रेस जो है वो कॉन्फ़िगर्ड नहीं है हमारा। आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पे लोकल सर्वर पे क्लिक करो और यहाँ पे यू कैन सी लिखा हुआ है The IPv4 address assigned by DHCP, तो ये आपका या IPv6 enable है बट कॉन्फ़िगर्ड नहीं है। तो अभी आप दूसरा तरीका क्या है कि हम यहाँ पे विंडो प्लस आर प्रेस करें और यहाँ पे लिखें N C P A dot C P L, तो डायरेक्टली हमारा जो नेटवर्क शेयरिंग सेंटर है वो ओपन हो जाता है। इस पे राइट क्लिक करेंगे हम, प्रॉपर्टीज पे चलते हैं और स्टैटिक आईपी एड्रेस देना मैंडेटरी है। तो यहाँ पर यू कैन सी हम आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करते हैं 192.168, ओके सॉरी, uh, 192.168 डॉट, uh, यहाँ पे हम देते हैं 50.1 का इसको आईपी एड्रेस, और गेटवे भी इसको खुद का ही दे देंगे विच इज 50.1। एंड डीएनएस के अभी तक हमने कॉन्फ़िगर नहीं करा, तो मैं यहाँ पे डीएनएस सर्वर भी इसी को बनाने वाला हूं, तो मैं यहाँ पे इसका ही आईपी एड्रेस डाल देता हूं विच इज 50.1। एंड पब्लिक वाला अभी मैं कॉन्फ़िगर नहीं कर रहा हूं, वो बाद में ब-, हम करेंगे। और मैं इसको ओके करता हूं, क्लोज कर लेता हूं। एंड क्लोज करने के बाद हम इसको क्लोज कर लेते हैं। Now let's go back to dashboard. Again हम यहाँ पे ऐड रोल एंड फीचर्स पे क्लिक करते हैं। अब हमने ये जो आपकी डिटेल्स थी वो फुलफिल कर ली। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, रोल बेस या रिमोट डेस्कटॉप सर्विसेज। तो हम यहाँ पे ऑफलाइन कर रहे हैं, डेफिनेटली रोल बेस और फीचर बेस पे जाएंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहां पर आपको यू कैन सी आईपी एड्रेस जो हमने दिया वो दिखाई नहीं दे रहा, दूसरा दिखाई दे रहा जो पहले से इसके पास में डीएचसीपी के द्वारा कॉन्फ़िगर किया गया था। तो विच मीन्स ये आईपी एड्रेस गलत है। तो मैं क्या कर सकता हूं, कैंसिल करूंगा, एक बार सर्वर मैनेजर को रिफ्रेश कर दूंगा। अब रिफ्रेश करने से क्या होगा, जो भी आपने चेंजेस करे होंगे वो फैच हो जाएंगे। चलिए अभी दोबारा से क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। So now you can see जो हमने आईपी एड्रेस इसके एनआईसी कार्ड के अंदर डाला वो अभी विजिबल है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहां पर हमने दो चीजें करनी है, बिकॉज हमें पहली चीज डीएनएस सर्वर की रिक्वायरमेंट होगी और साथ ही साथ हमें Active Directory डोमेन, राइट, यहां पे मैं कैंसिल करता हूं, Active Directory डोमेन सर्विसेज की रिक्वायरमेंट होगी। इस पर टिक करते हैं, ऐड फीचर पे क्लिक करते हैं, दैट्स इट। अभी के लिए हमें दो ही चाहिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, कुछ नहीं करना, बाकी सब एज इट इज है अपने। और उसके बाद में restart the destination server automatically if required, tick कर दें, यस पे क्लिक कर दें एंड इंस्टॉल पे क्लिक कर दें। सो ये जो है थोड़ा सा टाइम लेगा, तो मैं इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मोड में डालता हूं ताकि आप पूरा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट देख सकें। So now you can see हमारा जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो गया है। अब हम करते हैं क्लोज इसको।
एंड जैसे ही क्लोज करोगे यू कैन सी यहाँ पे एक येलो कलर का आपको जो है मार्क देखने को मिलेगा, इस पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे promote this server to a domain controller पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शंस आपको मिल, देखने को मिलेंगे। Add a domain controller to an existing domain, अभी तक हमारे पास कोई भी डोमेन भी नहीं है। सेकंड है add a new domain to an existing forest, तो अभी तक फॉरेस्ट भी नहीं है, तो सबसे पहले हमें फॉरेस्ट क्रिएट करना है। तो थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और आपका रूट डोमेन नेम डालेंगे, तो मैं यहां पे डाल देता हूं T G M dot com, right. और उसके बाद में हम करते हैं नेक्स्ट। तो यहां पर आगे और यहां पर आपने डालना है आपका DSRM का पासवर्ड। तो DSRM का पासवर्ड डालने के लिए अभी यू कैन सी यहां पे प्रोसेस चल रहा है एंड ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया। पासवर्ड डाल देते हैं, मेक श्योर करें कि ये पासवर्ड भी आपका स्ट्रांग हो। और उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं and wait for some time. ये आप पे आपका नेट बायोस नेम आ जाएगा और जैसे ही यहाँ पे नेट बायोस नेम आ जाता है आपने करना है नेक्स्ट। तो यू कैन सी नेक्स्ट पे क्लिक करें और जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे इसके बाद जो है आपका अगेन नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट करेंगे एंड यू कैन सी यहाँ पे लिख के आ गया verifying the prerequisite for domain controller operation. So basically ये तो आपका वेरीफाई कर रहा है कि जो भी आपका हार्डवेयर है उसके ऊपर में जो कॉन्फ़िगरेशन अभी जो जितनी भी आपने सेटिंग्स करी हैं वो सारी परफेक्ट है उसके लिए या नहीं है। अगर आपका प्री चेक क्लियर हो जाता है ग्रीन टिक लग जाएगा एंड आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट करना है आपको। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगा तो देन इन दैट केस आपको यहाँ पे रेड कलर का जो है एक नोटिफिकेशन मिलेगा, आपने उसको देखना है और उसको पढ़ने के बाद आपको जो भी एरर्स हैं उसको रेक्टिफाई करना है और रेक्टिफाई करके आपने फिर वापस से सेम प्रोसेस को रिपीट करना है। तो यू कैन सी हमारे पास में यहाँ पे ग्रीन टिक लग के आ गया। तो ना यहाँ पे यू कैन सी लिख के आया the all pre prerequisite check pass successfully, click install to begin the installation. तो नेक्स्ट पे यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर दें, it will take some time and आपका सर्वर जो है वो Active Directory या फिर पीडीसी की बात करें तो रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी ये एक बार सेटअप कंप्लीट होने देते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको मिलता हूं। आप फास्ट फॉरवर्ड मोड में इसको देख सकते हैं।
So now you can see आपका जो है सर्वर इंस्टॉलेशन सक्सेसफुली हो गया है और ये एक बार रीस्टार्ट होगा और आपका सर्वर जो है वो रेडी है। अब रेडी होने के बाद में सर्वर वापस रीबूट होके कंप्लीट हो जाएगा, रेडी हो जाएगा एंड आपका Active Directory डोमेन सर्विसेज या फिर इन अदर वे आप इसको पीडीसी की बात करें और आपका ये रेडी हो चुका है। अब जो है नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम एडीसी कैसे क्रिएट करते हैं वो जो है प्रैक्टिकल इसी तरीके से देखने वाले हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे मैं वीएमवेयर के अंदर ही पूरा ये कंप्लीट टास्क जो है परफॉर्म कर रहा हूं। तो ये आपका थोड़ा सा टाइम लेगा बिकॉज आपका for the first time PDC configure किया जा रहा है, यानी कि प्राइमरी डोमेन कंट्रोलर कॉन्फ़िगर किया जा रहा है। और जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा और आपको देखने को मिल जाएगा आपका जो भी पीडीसी का पूरा विंडोज लॉगिन विंडो आपको देखने को मिलेगा और जो डोमेन या फॉरेस्ट हमने क्रिएट करा वो भी अभी आपको विजिबल हो जाएगा। सो गाइज आई होप कि ये जो पूरा प्रैक्टिकल मैंने आपको करके दिखाया और जिसमें कोई भी एरर नहीं आया, अगर एरर आता तो डेफिनेटली उसको भी कैसे रिजॉल्व करना है वो भी मैं आपको दिखाता। आई होप कि ये पूरे वीडियोस जो हैं वो आपको प्रैक्टिकल वाले भी पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो ये पूरी जो हमारी प्लेलिस्ट है इसको आप सब्सक्राइब कर लें, प्लस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दें, सो दैट कि आपके इन लाइक कमेंट से हमारी जो मोटिवेशन है वो और बूस्ट होगा और इस तरह से और सारे जो प्रैक्टिकल वीडियोस हैं वो आपके लिए लेकर आता रहूंगा। फिर मिलता हूं एक और अमेजिंग वीडियो के साथ। Till then stay safe, good bye.